Hello everyone, how are you? I am Neeraj Tiwari. Welcome to the listeners, viewers and subscribers. Guys, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप सभी लोग अपनी तैयारी में पूरी ईमानदारी के साथ व्यस्त होंगे। तैयारी आप कोई भी कर रहे हैं, आप वनडे एंट्रेंस दे रहे हैं तो उसमें भी आप ईमानदारी के साथ काम करें मित्रों। जो आपका पैटर्न दिया गया है, जो आपका सिलेबस दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग तो पढ़ना ही पढ़ना है, लेकिन जो आउट ऑफ सिलेबस पूछा जाता है, जो सिलेबस से इतर पूछा जाता है, उसे भी तैयार करना उतना ही ज़रूरी है जितना कि आपका सिलेबस। तो मित्रों उसे भी मेंटेन करना ज़रूरी हो जाता है। जैसे आज की जो ये क्लास है, इसमें हम इटली की गुफाओं के बारे में देखेंगे। ये यूरोपीय प्रागैतिहासिक कालीन चित्रकला का एक हिस्सा होता है। आप जानते हैं आपके यहाँ प्रागैतिहासिक काल जो भारतीय चित्र के अंतर्गत आता है, भारतीय चित्रकला के अंतर्गत आता है, वो आपके सिलेबस का हिस्सा है। लेकिन यहाँ यूरोपीय प्रागैतिहासिक कालीन चित्रकला है जिसमें आप जानते हैं अल्तामीरा आती है। अल्तामीरा वही जो मारिया सातोला खोजती हैं अठारह सौ उन्यासी के आसपास, 1879 में। आप ये भी देखेंगे फ्रांस की गुफा आएगी, लास्को गुफा जिसे कहा जाता है, 1940 में हेनरी ब्रुएल ने जो है जिसे खोजा था। इटली की गुफा भी आएगी। तो आज हम इटली की गुफा के बारे में देखेंगे, याद रखना है, इसमें हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो इटली की गुफा अगर बात करते हैं, लिवांजो गुफा इटली में स्थित है। कौन सी गुफा? लिवांजो। इस गुफा की खोज 1950 ईस्वी में हुई थी। लिवांजो नामक द्वीप में उत्कीर्ण गुहा चित्रों का पता चल गया था। कब? 1950 में। इटली की सबसे सुंदर आकृति एक जंगली गधा है जो कि पीछे मुड़कर देख रहा है। ये सबसे सुंदर वाली आकृति है, एक जंगली गधा है जो पीछे मुड़ करके देख रहा है। ये इटली की सबसे अच्छी वाली आकृति बताई जाती है। और आगे बात करते हैं मित्रों, तो कहा जा रहा है रोमानेल्ली गुफा इटली में है। कहां पे है? इटली में। रोमानेल्ली गुफा इटली में है। इन गुफा चित्रों में अर्ध प्राकृतिक शैली का प्रयोग है। कौन सी शैली? अर्ध प्राकृतिक शैली का प्रयोग हुआ है। रोमानेल्ली गुफा में विशिष्टीकृत और अलंकृत नारी आकृतियां, ज्यामितीय अभिप्राय, समानांतर रेखाओं के समूह और सीढ़ीनुमा रूप आपको देखने को मिल जाएंगे। यह गुफा जो आपकी इटली वाली है मित्रों, इस गुफा का जो प्रधान कारण यह है कि यहाँ छोटे पत्थरों पर एक सिंह तथा एक जंगली शूकर की आकृति भी उत्कीर्ण है। तो एक सिंह है और एक जो है जंगली शूकर मिला हुआ है, छोटे पत्थर पे बना हुआ है और इटली की ये अच्छे जो है कारण के रूप में देखे जाते हैं, एक अच्छा कृति बताया जाता है। आगे बात करें तो दौरा गुफा इटली में है। कौन सी? एदौरा। आपसे पूछा जाएगा दौरा गुफा कहाँ पे है, तो आपको ऑप्शंस में इटली भी मिलेगा, आपको उसी के साथ आंसर्स लगाना होगा। शैल की दृष्टि से या लिवांजो के निकट ही बताई जाती है। लिवांजो गुफा जो अभी स्टार्टिंग में आपने देखा था कि इटली में पाई जाती है, उन्नीस सौ पचास के आसपास इसकी खोज होती है, तो ये लिवांजो के निकट ही है। अश्वों तथा हिरनियों की आकृति के अतिरिक्त यहाँ मानवाकृतियों का भी बड़ा जीवंत उदाहरण देखने को मिलता है। तो अश्व यानी घोड़ा, हिरन और उसके साथ मानव की आकृतियां भी आपको इटली की गुफाओं में देखने को मिल जाती हैं। निसेमी गुफा इटली में ही स्थित है। यहाँ अंकित पशु चित्र जो है एदौरा शैली में ही बताए जाते हैं। तो निशेमी गुफा कहाँ पे पाई जाती है मित्रों? इटली में ही पाई जाती है। और यहाँ पे कैसा दृश्य है, तो चित्र जो है बहुत बढ़िया है और एदौरा शैली में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। पूर्वी स्पेन की कला पाषाण युगीन मनुष्य की सर्वाधिक सशक्त कारीगरी का प्रमाण बताया जाता है और पूर्वी स्पेन की कला को द्वितीय आखेटक शैली भी कहा जाता है। कौन सी शैली? द्वितीयक आखेटक शैली भी इसको कहा जाता है पूर्वी स्पेन कला को। इसका जो टाइम पीरियड होता है 6000 ईसा पूर्व में आरंभ बताया जाता है। तो इसका जो टाइम पीरियड आएगा द्वितीय आखेटक शैली का या पूर्वी स्पेन कला का, वो आपका लगभग 6000 ईसा पूर्व का होगा मित्रों, समझना 6000 ईसा पूर्व। जैसे आप गारगास सोचते होंगे फ्रांस में है, तो 1881 में उसकी खोज हुई थी गारगास की। 1881 में फ्रांस में खोजी गई थी गारगास, आप जानते होंगे। और गारगास में लगभग 150 हाथ के छापे मिले हैं। कितने पूछा जाएगा आपसे गारगास में कितने, तो 150 हाथ के छापे वाले दृश्य देखने को मिले। आप ये भी जानते होंगे कि जो आपकी अल्तामीरा गुफा है वहाँ एक जो खोज का काम होता है 12 वर्षीय बिटिया करती है, यानी 12 वर्षीय एक लड़की है, मारिया शातुओला नाम होता है, वो करती है। और अल्तामीरा गुफा 12,000 ईसा वर्ष पूर्व मानी जाती है, याद रखना कितना, 12,000 ईसा वर्ष पूर्व, जिसे मारिया शातुओला ने खोजा था 1879 में। तो ये सब दृश्य एक दूसरे के पूरक ही समझ लो, एक दूसरे से रिलेटिव समझ लो, ये पूछे जाते हैं और आपसे घूम घुमा के वन लाइनर बेस्ड क्वेश्चंस रखता है और सीधे क्वेश्चंस पूछ लेता है। आपसे पूछा जाएगा लास्को गुफा में कितने चित्र हैं, तो मित्रों लास्को आप जानते होंगे, लास्को गुफा 2000 से ज़्यादा चित्र है। विशालकाय गाय का एक चित्र मिला है जहां काले रंग में गाय बनी हुई है, ठीक है, लाल और काला रंग में गाय है, बड़ी गाय है। तो कहाँ पे? लास्को में है।
तैरते हुए हिरण का फेमस चित्र बार बार पूछा जाता है, लास्को गुफा वाला, जिसे हेनरी ब्रेल ने जो है 1940 में खोजा था, वो है लास्को गुफा। ठीक है, तो इन सारी गुफाओं को हमें उम्मीद है कि आप याद रखते होंगे और याद रखने का प्रयास करिएगा। अगर आपने सपना सजोया है कि हमें आर्ट विषय में ही शिक्षक बनना है तो फिर ये सारे तथ्य आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। आप TGT दें, PGT दें, LT ग्रेड दें, KBS दें, NBS दें, DSSSB दें, जो भी मन करे वो परीक्षा दें। लेकिन अगर परीक्षा में संवाद करना है, परीक्षा फाइनली क्रैक करना है, तो फिर ये सब दृश्य आपको याद रखना होगा। उम्मीद है आज की क्लास पसंद आई होगी। क्लास छोटी थी लेकिन बहुत लाभकारी थी, बहुत कुछ ज्ञान की बातें यहाँ पे हुई। तो अपने इष्ट मित्र तक डाटा शेयर कर देना। मिलते हैं शोण में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।